मैं बागेंद्र महतो ग्राम पोष्ट सित्रपूर प्रखंडमाजी जिला सारण का एके प्रगती सिलकिशान हूँ और नए धन से गेंदा की खेती पर कुछ आप से बात करने वाले हैं तो आप देख सकते हैं कि ये गेंदा का जो पौधा है इसका सीडलिंग मंगा कर हम इसका सीड तयार करते हैं सीड तयार करने का जो भी तरीका है बर्मिकुलाइट पेरेलाइट और कोकोनट पी के द्वारा इसको बीज को उगाने में सहायता लेते हैं जैसे बहुत बीज सेंसेटिव होता है और बहुत कोश्टली भी होता है तो इसको उगाने के लिए इन घटकों का हम प्रयोग करते हैं जब हमारा पौधा प्राइमरी स्टेज में यह होता है ऐसा प्राइमरी स्टेज में होता है सेकंड का स्टा सेकंड का स्टेज मेरा यह होता है थार्ड स्टेज में जब फूल आने लगती है तो आप देख सकते हैं इसमें आपको गाय के गोबर और मुत से जो जीवामरित तयार होता है उसका इस्तमाल इसमें किया किये हैं आप देख सकते हैं फूल कायकार परकार आप दितने बडी बड़े स्पूल हैं ए सारे सारे स्पूल पड़े हैं ये केवल ठंडा के मौसम में ही ये होता है, गर्मी पढ़ने पर उतना ये सिंसे एथी नहीं होता है इसका सीडलिंग भी हमारे यहां प्र्याप्त मात्रा में उपलब रहता है आप चाहें तो मेरे यहां से सीडलिंग भंगा सकते हैं कांटेक्ट नंबर है 9801 16362 97 99 4927 सूर यह मेरा कंटेक्ट नंबर है हर हमेशा आप संपर कर सकते हैं और आप ऑडर भी दे सकते हैं सिडलिंग के लिए और और सारे बहुत से फूल हैं जिसका सिडलिंग हमारे यह तयार होता है अप देखिए यह पिला वेराइटी है जो हाप देख सकते हैं कि फूल कि इतना बड़ा बड़ा है उसी का उसी का वेराइटी है तो यह सीड तयार करने के लिए सीड तयार करने के जर्मियासन ट्रे में तो हमने इस इस खाद को तयार करें तो यह आप देख सकते हैं कि को को नटीग है इसमें आप देख सकते हैं कि पेरेलाइट है और वर्मिकुलाइट यह तीनों का मिक्चर लेकर सीड ट्रे में भरते हैं सब ट्रे में भरते हैं फिर इसके एक एक दाना सब ट्रे में देकर फिर उपर से ढखकर और मौस्ट्रिंग देकर नमी देकर इसको बोरा से ढख देंगे हैं आठ दिन में मेरा वीज जम कर तायार हो जाता है फिर इसे या तो कस्टमर को ग्राह को सिड सही बेच देते हैं या अपने खेत में इसको लेकर एक पोधा खेत में लगाते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह मेरा सीड लिंग ट्रे है इस तरह इसको हम वीज जर्मिनेशन कराते जो हो इखहाई नाव आपभा दूनी अ हाद बूस बारत नी आप उनो अजो ने ने पनए थाँ आप ठाउ जाए को आप रहे जा जाए जा फूली जाता फिर आई तो आप देख सकते हैं यह सिड्रिंग टेस्ट्रेस से निकल कर यहां हमने सिफ्ट किया है इसका की मौत हम साथ रुपय में इसको बेखते हैं जब थोड़ा सा रख रखा और बड़ा होने का बाद देखिए सर यह जो पौधे का रंग देख रहे हैं इस इस्तिति में जब आत में जब आता है तो इसका रेट हम 40 रुपय कर देते हैं तो दोस्तों ऐसा है कि आप भी और दे सकते हैं ले सकते हैं इस पर आप काम कर सकते हैं और सप्लाई के लिए हमेशा आप और दे सकते हैं और दोस्तों अब यह मेरा वीडियो एक इसा लगा एक को में आप लिख सकते मेरी दी हुई जनकारी आपको कैसा लगा फिर हम आपसे मिलेंगे दूसरा वीडियो में नई जनकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत